malaika arora अपने बेटे अरहान खान से बहुत प्यार करती हैं। दोनों के बीच काफी अच्छा बॉन्ड है जो हमें उनके वीडियोज और फोटोज में दिखता रहता है। मलाइका का कहना है कि दोनों इतने ओपन हैं एक दूसरे के साथ कि वे किसी भी टॉपिक पर बात कर सकते हैं। मलाइका का मानना है कि ओपनली बात करने से बच्चे के लिए एक सुरक्षित वातावरण बनाने में मदद मिलती है। हाल ही में अरहान के पॉडकास्ट पर दोनों की बातों और हंसी मजाक ने हमें मां-बेटे के रिश्ते की झलक भी दिखी। मलाइका का कहना है कि हर बच्चे का मां के साथ अलग बॉन्ड होता है। कई मां दोस्त और एडवाइजर जैसी होती हैं तो वहीं कुछ मां स्ट्रिक्ट होती हैं। मैं एक मां के तौर पर हमेशा से चाहती थी कि मैं उसकी दोस्त बनी रहूं सबसे पहले। वो सबसे अच्छा होता है क्योंकि इससे वह मुझ पर भरोसा कर सकता है। एक्ट्रेस का कहना है कि दोनों के बीच का जो इक्वेशन है कि उन्हें देखकर उनके दोस्त एंजॉय करते हैं। वह बोली, जब मेरे दोस्त आते हैं हैंग आउट करने के लिए तब वो कहते हैं कि तुम्हें और अरहान को देखते हैं तो लगता है कॉमेडी शो चल रहा है। हम जोक्स मारते रहते हैं और एक दूसरे की टांग खींचते रहते हैं। दोस्त बोलते हैं कि हमें टिकट्स खरीदनी चाहिए तुम्हारा कॉमेडी शो देखने के लिए। मलाइका का कहना है कि पेरेंट्स को हमेशा बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए कि वो उनसे अपनी फीलिंग्स शेयर कर सकें। वह बोली, हमें उनके लिए एक सेफ प्लेस बनाना चाहिए ताकि वो आएं और आपसे सब शेयर कर सकें। आपको उन्हें फोर्स नहीं करना चाहिए कि वो आकर जबरदस्ती सब बताएं। आज के समय में ज़रूरी है कि आप जानो कि आपके बच्चे की लाइफ में क्या चल रहा है, क्योंकि वे लाइफ में कई चीज़ों को लेकर एक्सपोज होते हैं, तो अंधेरे में रहने की बजाय सब जान लो। मलाइका का कहना है कि पेरेंट्स को हमेशा बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए कि वो उनसे अपनी फीलिंग्स शेयर कर सकें। वह बोली, हमें उनके लिए एक सेफ प्लेस बनाना चाहिए ताकि वो आएं और आपसे सब शेयर कर सकें। आपको उन्हें फोर्स नहीं करना चाहिए कि वो आकर जबरदस्ती सब बताएं। आज के समय में ज़रूरी है कि आप जानो कि आपके बच्चे की लाइफ में क्या चल रहा है, क्योंकि वे लाइफ में कई चीज़ों को लेकर एक्सपोज होते हैं, तो अंधेरे में रहने की बजाय सब जान लो।
दोस्तों, आप हमारे चैनल की पहली बार वीडियो देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं आप लोगों से और एक नया वीडियो के साथ।